Assalamu alaikum my dear students. I am Tauseef sir, your SST teacher. I hope you are all doing well. My dear students, आज हम पढ़ने जा रहे हैं ज्योग्राफी में chapter number nine Jammu Kashmir and Ladakh at a glance. आज हमें यूटी जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बारे में पढ़ना है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताऊंगा कि यूटी जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो है it is situated within the Himalayan mountain system, यानी ये दो यूटीज़ हिमालयन माउंटेन्स में बसी है, एग्जिस्ट करती है और इसकी जो लोकेशन है northern most part of India में आती है। ये जो ये यूनियन टेरिटरीज़ हैं हमारी, जहाँ पे हम कश्मीर में रहते हैं, जे एंड के या Ladakh, they are blessed with lofty snow clad peaks, यानी बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ है, ऊंचे ऊंचे पहाड़। और डीप गॉर्ज, गॉर्ज होता है narrow valley between mountains and hills, जहाँ से एक स्ट्रीम बहता है। ग्लेशियर से भरी इस मतलब जे एंड के में है बहुत सारे ग्लेशियर्स, कश्मीर में बहुत अच्छे अच्छे ऊंचे ऊंचे ग्लेशियर्स हैं, इसकी ब्यूटी ब्यूटी के लिए माना जाता है। लश ग्रीन मीडोज़ है यहाँ पे, मीडोज़ का मतलब होता है जो यहाँ पे ग्रास लैंड्स हैं, या ये वैली जो है फुल ऑफ चिनार ट्रीज़ है, फ्रेश वाटर लेक्स यहाँ पे है, plenty of flora and fauna, यानी एनिमल और प्लांट्स बहुत सारे किस्मों के अलग अलग स्पीशीज़ होते हैं यहाँ पे, बहुत किस्मों के स्पीशीज़ एनिमल्स हो या प्लांट किंगडम हो। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे फिजियोग्राफी, यानी ये जो कश्मीर जे एंड के या लद्दाख है वो उसके कितने डिविजन्स हैं, किन किन डिविजन्स में वो बटा हुआ है, वहाँ की यहाँ की क्लाइमेट, नेचुरल वेजिटेशन और ड्रेनेज इसमें हम डिस्कस करेंगे और इसकी ज्योग्राफी के बारे में हम पढ़ेंगे। First of all physiography, UT of Jammu and Kashmir और लद्दाख जो है सिक्स फिजिकल डिविजन्स में डिवाइड है। First one is outer plains, second one is Shivaliks, third one is middle Himalayas, fourth one is valley of Kashmir, fifth is the greater Himalayas and sixth one is Ladakh region. So पहले अगर हम बात करेंगे आउटर प्लेन्स की, outer plains are part of northern plains of India, यानी जो इसमें ये फिजियोग्राफी है इसकी, पहले हम आउटर प्लेन्स को अगर हम इसके बारे में बताएंगे, ये नॉर्दर्न प्लेन्स का एक हिस्सा है आउटर प्लेन्स। ये जो प्लेन्स है, प्लेन्स मीन्स होता है बड़ा हिस्सा, large area of flat land with few trees, यानी ये जो प्लेन्स हैं ये स्ट्रेच है river Ravi to river Chenab. जो रिवर रावी है जो रिवर रावी बाउंड्री रिवर है क्रॉसिंग इंडिया एंड पाकिस्तान, ये इंडस वाटर सिस्टम का एक हिस्सा है। यानी इस रिवर रावी से लेके रिवर चिनाब जो जम्मू में बहता है, पंजाब से आता है, पाकिस्तान फिर जाता है, इसकी डिस्टेंस 110 किलोमीटर है और इसकी एलिवेशन यानी height 330 metre to 360 metre above the mean sea level है। ये जम्मू के रीजन्स को कवर करता है, ये जो मतलब दो मतलब डिस्टेंस है इनके, ये इनमें बीच में दो रीजन्स आते हैं जम्मू के, मतलब एक तो अखनूर, रणबीर सिंहपोरा, सांबा, कठुआ, और क्योंकि इसमें ये रिवर्स बहते हैं इंडस एंड ये वैली, ये मतलब और तावी, रिवर रावी एंड चिनाब, तो इस इसी इसीलिए that's that is the reason these plains are very highly fertile. यानी इन ये जो रेत मिट्टी होती है ये बहुत फर्टाइल होती है, इसीलिए ये बहुत अच्छी रहती है cultivation of rice and wheat के लिए। यानी यहाँ बहुत ज़्यादा राइस एंड वीट कल्टीवेट किया जाता है। नेक्स्ट वन is Shivaliks. अगर हम नॉर्थ आउटर प्लेन्स की तरफ देखें तो youngest mountains of subcontinent है शिवालिक हिल्स, यानी शिवालिक हिल्स जो है ये यंगेस्ट माउंटेन्स होते हैं। ये माउंटेन्स जो है 20 टू 50 किलोमीटर्स वाइड है, चौड़े हैं, and 600 to 1220 metres above the mean sea level है ये, यानी इतने हाई है ये। और जम्मू जो है उसको हम सिटी ऑफ टेम्पल्स बोलते हैं, ये उसी के लिए मशहूर है। यहाँ से दो फेमस लेक्स जैसे मानसर और सुरिनसर इसी विसिनिटी, इन्हीं माउंटेन से होके गुजरती है इन शिवालिक्स में, यानी जम्मू का रीजन इसी से कवर होता है। और यहाँ पे ये स्लोप्स जो है नीचे रोलिंग स्लोप्स रावी और चिनाब रिवर रिवर के बीच में ये जो स्लोप्स है उन इलाकों को कंडी बोलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है मिडल हिमालयाज़। मिडल हिमालयाज़ जो है वो लोकेट, उसकी जो लोकेशन है they are located between river Ravi east and Poonch जो है हमारा जम्मू का एक <clears throat> district waste में उसके है, यानी मिडल हिमालयाज़ बीच में पड़ता है रिवर रावी ईस्ट और पुंछ के बीच में। इसकी जो एलिवेशन, इसकी जो हाइट या फिजिक जिसको हम फिजियोग्राफिक डिवीजन, इसकी है जो हाइट एलिवेट एलिवेशन इसका 1820 टू 3600 मीटर्स मेन सी लेवल से। इन जो हिमालयाज़ की जो विड्थ है वो 10 टू 60 किलोमीटर्स है, मतलब विड्थ है इनकी। ये बहुत सारे फॉरेस्ट से कवर्ड हैं जैसे देवदार, पाइन, फिर वहाँ से जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे पास होके वहाँ जो माउंटेन्स हैं उनमें जो है हमारी जो श्रीनगर नेशनल हाईवे जहाँ से सारा ट्रैफिक हमारा जो हमें कनेक्ट करता है इंडिया से, वो वहाँ से पास होके पटनी टॉप तक इसका रास्ता जाता है। और उसके इर्द गिर्द सम इम्पॉर्टेंट टाउन्स जैसे इन री, इस रीजन में है जैसे बानीहाल, रामबन, किश्तवाड़, डोडा, बटोट और राजौरी।
यानी ये जगह, ये टाउन्स हमें इसी मिडिल हिमालयाज़ में एग्जिस्ट करते हैं, ये वहाँ पे ही है। इसके बाद हमारी जो नेक्स्ट है वो है वैली ऑफ कश्मीर। वैली होता है लो एरिया ऑफ लैंड, यानी वो हिस्सा घाटी जिसको हम बोल सकते हैं, low area of land between hills and mountains, जिसमें स्ट्रीम्स फ्लो करते हैं इस थ्रू। यानी वैली ऑफ कश्मीर ये बहुत ही दुनिया में इसको पैराडाइज ऑन अर्थ बोल बोला जाता है। हमारी जो ये कश्मीर वैली है ये बॉल शेप्ड है, जैसे एक बॉल होता है वैली ऑफ कश्मीर उसी शेप की है। ये सिचुएटेड है in the north western part of UT of Jammu and Kashmir, यानी north western part of India में ये लोकेश लोकेटेड है। इसके इर्द गिर्द पीर पंजाल रेंज है साउथ और वेस्ट में। साउथ में तो इसके पीर पंजाल रेंज मतलब है एग्जिस्ट करती है, यहाँ पे बहुत पीर पंजाल के माउंटेन्स है, यही रेंज है माउंटेन रेंज। और वेस्ट की तरफ ग्रेटर हिमालयाज़, नॉर्थ और ईस्ट में ग्रेटर हिमालयाज़ इसके पड़ते हैं। ये जो हमारी कश्मीर वैली है it is around 130 kilometres long and 40 kilometres wide. और यहाँ का एक ख़ास रिवर है रिवर जहलिम, वो इस कश्मीर वैली का मेन रिवर वैली का माना जाता है। और Lidder valley, Sindh valley, Lolab valley, ये यहाँ के इम्पॉर्टेंट साइड वैलीज इस रीजन के हैं। यानी हमारी जो कश्मीर वैली है ये खूबसूरती में, खूबसूरती जो है इसकी पूरी दुनिया में मानी जाती है। और यहाँ पे ये माउंटेन से घिरे बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ हैं, नदियाँ हैं, रिवर्स हैं, मतलब ये रीजन्स है। इसके बाद ग्रेटर हिमालयाज़ है। Greater Himalayas northern side of valley हमारी कश्मीर वैली में पड़ती है। इसकी एलिवेशन हाइट है 600 metres above the mean sea level. इसमें एक माउंटेन पीक है जिसको नंगा पर्वत बोलते हैं, वो हाईएस्ट माउंटेन पीक है ग्रेटर हिमालयाज़ का। और जैसे जहाँ से लद्दाख भी जोजिला और राजदान पास इंपॉर्टेंट पासेस हैं जो लद्दाख।